पटियाला रियासत के आठवें महाराजा यादवेंद्र सिंह की कहानी बहुत अनोखी है। आज़ादी के वक्त कई अन्य रियासतों की तरह ही यादवेंद्र सिंह भी पटियाला को स्वतंत्र रखने के इच्छुक थे। इसके लिए यादवेंद्र सिंह समेत कई प्रिंसली स्टेट के प्रमुख ने वायसराय की मंजूरी के बिना उनके राजनीतिक सचिव को लंदन में पैरवी के लिए भेजा था। वायसराय माउंटबेटन के उस राजनीतिक सचिव का नाम कॉरफील्ड था। कॉरफील्ड ने लंदन में यार्ड लिस्टोवेले के सामने रजवाड़ों के पक्ष में दलील देते हुए कहा था, भारतीय रजवाड़ों ने अपने अधिकार ब्रिटिश सम्राट को सौंपे थे, किसी और को नहीं। जिस क्षण भारत स्वतंत्र हो, उस क्षण ये अधिकार उनको वापस कर दिए जाने चाहिए। उसके बाद उन्हें इस बात की पूरी छूट होनी चाहिए कि वे भारत या पाकिस्तान के साथ जैसा चाहें वैसा संबंध स्थापित करें, या अगर वे चाहें और मुमकिन हो तो स्वतंत्र भी हो जाएं। हालांकि ये संभव नहीं था और आज़ादी के बाद पटियाला रियासत का भारत में विलय हो गया। लेकिन उससे पहले पटियाला रियासत के महाराजा की ज़िंदगी ऐशो आराम से भरी थी। पटियाला रियासत के आठवें महाराजा यादवेंद्र सिंह सुबह चाय के साथ जो बिस्किट खाते थे वो लंदन से आता था। लंदन की मशहूर company Fortnum and Mason Yadavindra Singh के लिए महीने में दो बार हवाई जहाज से बिस्कुट भेजा करती थी। यादवेंद्र सिंह सोने की परत चढ़ी कप में चाय पिया करते थे। चाय की कप जिस ट्रे में रखकर उनके सामने पेश की जाती थी वो चांदी की होती थी। वह ट्रे 1921 में ब्रिटिश सिंहासन के उत्तराधिकार प्रिंस ऑफ वेल्स के भारत आगमन पर खास तौर पर ऑर्डर देकर लंदन से मंगाई गई थी। यादवेंद्र सिंह का जन्म 7 जनवरी 1913 को हुआ था। उनकी पढ़ाई लिखाई लाहौर में हुई। उन्होंने अंग्रेजों के अधीन एक पुलिस अधिकारी बनने के लिए प्रशिक्षण लिया था। बाद में पुलिस अधीक्षक और महानिरीक्षक भी नियुक्त हुए। इसके बाद उन्होंने सेना में सेवा दी। वो द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान सिख रेजिमेंट के कर्नल के रूप में शामिल थी। उन्होंने मलाया, वर्मा, इटली में लड़ाइयाँ लड़ी। यादवेंद्र सिंह अपने पिता महाराजा भूपेंद्र सिंह के बाद पटियाला के शासक बने। वो तब पटियाला रियासत 3700 वर्ग मील में फैला था और वहां लोगों की संख्या 10 लाख से ज़्यादा थी। आज़ादी की सरकार का सहयोग करते हुए यादवेंद्र सिंह पटियाला समेत पांच अन्य पड़ोसी सिख राज्यों का भारत में विलय कराया। इसके बाद उन्हें नए क्षेत्र का राज प्रमुख या राज्यपाल नियुक्त किया गया।